Hello everyone, this is class 4 Moral Science, chapter number 7, No Pain No Gain. यानी जहाँ दर्द ना हो, यहाँ दर्द का मतलब है कठिनाई, जहाँ मुश्किलें ना हो वहाँ गेन यानी प्रॉफिट भी नहीं होता है। Value, struggles make us shine. Struggle यानी संघर्ष, संघर्ष ही हमें और चमकाता है या बेहतर बनाता है। मतलब ये कि हमारी लाइफ में ऐसी लाइफ किसी की नहीं है जहाँ पे सब कुछ मिल गया हो। सभी की लाइफ में कुछ ना कुछ डिफ़िकल्टीज ज़रूर होती है, हमें बहुत सारे दुख दर्द होते हैं और वही हमें और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। तो इस चैप्टर में एक छोटी सी तितली की कहानी है। लेट्स सी कि ये बटरफ्लाई कैसे स्ट्रगल करती है एक सुंदर ब्यूटीफुल बटरफ्लाई बनने के लिए। Aryan was a young boy who loved colorful butterflies. Aryan एक छोटा सा लड़का था जिसे कलरफुल बटरफ्लाइज बहुत पसंद थी। He used to spend a lot of time watching butterflies and how a butterfly would struggle to transform from an ugly caterpillar into a beautiful one. और उसे बटरफ्लाइज को देखते हुए बहुत अच्छा लगता था। वो अपना अधिकतर समय यह देखते हुए बिताता था कि कैसे एक अगली कैटरपिलर, एक गंदा सा दिखने वाला कैटरपिलर जो पिल्लू जैसा होता है, वो किस तरह से एक ब्यूटीफुल बटरफ्लाई में ट्रांसफॉर्म होता है। ट्रांसफॉर्म यानी चेंज, बदलना। One summer afternoon, Aryan was in the garden. एक आफ्टरनून आर्यन अपने गार्डन में था। He saw a cocoon with a tiny opening. उसने एक छोटा सा ककून देखा। ककून जो है वो एक तरह का बॉक्स बोल सकते हैं जिसके अंदर बटरफ्लाई का जन्म होता है और उसमें एक छोटा सा टाइनी ओपनिंग भी था। It meant that the butterfly was trying to make its way out. और इसका मतलब था कि उसके अंदर, उस ककून के अंदर एक बटरफ्लाई थी जो बाहर निकलने की कोशिश कर रही थी। He decided to sit over and watch how the butterfly would come out of the cocoon. वह बच्चा बैठकर उसने यह डिसाइड किया कि वहाँ वह बैठकर देखेगा कि आखिर ये बटरफ्लाई कैसे ककून से बाहर निकलती है। He watched the butterfly struggling to break the shell of the cocoon for almost eight hours. और वहाँ वह बैठकर देखता रहा कि बटरफ्लाई जो है बहुत ही संघर्ष कर रही थी ताकि वो उस शेल को, वो जो ककून है जो काफ़ी कड़ा था उसके लिए, वो उसे तोड़कर बाहर निकल सके। और ये पूरे आठ घंटों तक होता रहा। Unfortunately, even after continuous attempts for many hours, there was no progress. बदकिस्मती से बहुत कोशिश करने के बाद भी, अटेम्प्ट यानी कोशिश करना, लगातार कोशिश करने के बाद भी कई घंटों तक कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ, यानी कुछ भी लाभ नहीं हुआ। वह ककून के अंदर ही फंसी थी। Aryan, who had a love for butterflies, decided to help the little butterfly. Aryan, जो बटरफ्लाई से बहुत प्यार करता था, उसने निश्चय किया कि वह इस छोटी सी बटरफ्लाई की मदद करेगा। He got a pair of scissors and tweaked the cocoon to make a bigger opening for the butterfly and removed the remaining cocoon. उसने a pair of scissors यानी एक कैंची लेकर आया और उस ककून को ऊपर से तोड़ दिया ताकि उसका जो ओपनिंग है, जो खुला वाला भाग है, वो थोड़ा और बड़ा हो जाए और बटरफ्लाई उसमें से आराम से बाहर निकल सके। और फिर इसने उस ककून को भी, वो जो उसके ऊपर का शेल था ये, उसे भी निकाल दिया, हटा दिया। The butterfly came out of the cocoon without any struggle. और क्योंकि आर्यन ने उसकी इतनी मदद की थी, उस शेल को हटा ही दिया था, तो ककून से बटरफ्लाई बहुत ही आराम से, बिना किसी झंझट के, बिना किसी संघर्ष के बाहर निकल आई। Unfortunately, the butterfly looked no longer beautiful. लेकिन दुर्भाग्यवश वह बटरफ्लाई बिल्कुल भी ब्यूटीफुल यानी सुंदर नहीं लग रही थी। It had a swollen body with small and withered wings. उस बटरफ्लाई की बॉडी जो है स्वॉलन यानी फूली हुई थी, वो बाकी बटरफ्लाइज की तरह नहीं दिख रही थी और उसके विंग्स भी विथर्ड थे। विथर्ड यानी मुरझा जाना, तो बहुत ही बेकार से, मुरझाए से उसके विंग्स थे। Aryan thought that soon The butterfly would expand its wings, shrink the body and take off in the air. Aryan ने सोचा बहुत ही जल्दी वह बटरफ्लाई अपने पंख को एक्सपैंड करेगी, फैलाएगी और उसकी जो बॉडी है वो श्रिंक हो जाएगी, वो छोटी हो जाएगी। जो फूल गई थी वो बॉडी पहले जैसी छोटी हो जाएगी, जैसे बाकी बटरफ्लाइज की होती हैं, और फिर वो एयर में आराम से टेक ऑफ करेगी, उड़ जाएगी। But neither the wings expanded nor the swollen body reduced in size. लेकिन ना तो उसके पंख ही फैले और ना ही उसकी बॉडी छोटे होकर अपने साइज में आई। The butterfly just crawl down. वो बटरफ्लाई सिर्फ ज़मीन पर रेंगती रही। It was never able to fly all through its life. वह अपनी ज़िंदगी में कभी भी उड़ नहीं पाई। Aryan's mother, who was looking out for him, saw the butterfly and understood what his son had done. Aryan की मदर जो कि आर्यन को ढूंढ रही थी, लुकिंग आउट यानी ढूंढना, तो उसने ये सब देख लिया। उसने बटरफ्लाई को देखा और वो सब कुछ समझ गई कि आखिर उनके बेटे ने क्या किया होगा। She explained to him, Aryan, although you did it with good intention, yet what you did was wrong. उन्होंने कहा, आर्यन, मैं मानती हूँ कि तुमने जो किया उसमें तुम्हारा इंटेंशन यानी इरादा अच्छा था, यानी वो तो बटरफ्लाई की मदद करना चाहता था, लेकिन जो उसने किया वह गलत है। It is only after going through the struggles that the butterfly would grow like any other butterfly, beautiful butterfly. उन्होंने कहा कि स्ट्रगल के बाद ही, लगातार संघर्ष करने के बाद ही कोई भी बटरफ्लाई एक ब्यूटीफुल बटरफ्लाई बन पाती है। The continuous effort from the butterfly to come out of the cocoon would let the fluid stored in the body convert into wings. Continuous effort यानी लगातार कोशिशों के बाद ही जो बटरफ्लाई ककून के अंदर होती है उसके अंदर एक फ्लूइड होता है, लिक्विड। वो फ्लूइड उसकी बॉडी में स्टोर्ड जमा होता है, जो कि इस एफर्ट लगाने के वजह से वो विंग्स में कन्वर्ट बदल जाता है। अगर वो बटरफ्लाई ककून के अंदर संघर्ष ना करे, इतनी मेहनत ना करे, तो ये जो फ्लूइड है वो उसके पंख में नहीं बदलेगा। The body would become lighter and smaller and the wings would be beautiful and large. और जब ककून के अंदर वो इतने बुरे समय से इतनी मेहनत उसे करनी पड़ती है, जब इतना स्ट्रगल करना पड़ता है, तब उसकी बॉडी जो है धीरे धीरे लाइटर यानी हल्की होती जाती है। वो जो फूली हुई बॉडी थी ना उसकी स्वॉलन बॉडी, वो पतली हो जाती है, वेट में हल्की हो जाती है और स्मॉलर यानी साइज में भी छोटी होती है। और उसी के साथ साथ उसके विंग्स जो हैं वो और भी ब्यूटीफुल और लार्ज यानी बड़े हो जाते हैं। Similarly, in life, only when we undergo struggles and face challenges do we shine and become stronger. Similarly यानी इसी तरह हमारी लाइफ में भी जब हम ढेर सारे स्ट्रगल्स के से गुजरते हैं और बहुत सारे चैलेंजेस फेल कर फेस करते हैं। चैलेंज यानी जब कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसी चुनौतियाँ हमारे पास आती हैं जो करना मुश्किल होता है। जब हमारे पास ऐसी ऐसी सिचुएशंस आती हैं और हम उसके लिए बहुत ही हार्ड वर्क करते हैं, तभी तो हम शाइन करते हैं, तभी हम चमकते हैं। चमकने का मतलब है और आगे बढ़ना, पहले से बेहतर होना, सक्सेसफुल होना एंड बिकम स्ट्रॉन्गर। और हम लोग और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर यानी ताकतवर बन जाते हैं। Struggles and challenges bring out the best in us. संघर्ष और चुनौतियां ही हमें बेस्ट बनाती हैं। बेस्ट यानी सबसे अच्छा। It teaches us that we should not only go through pain but also grow through pain. ये हमें सिखाता है कि हमें सिर्फ गो थ्रू पेन यानी हमें सिर्फ दर्द को सहना नहीं है, दर्द को महसूस नहीं करना है, बल्कि हमें ग्रो थ्रू पेन यानी पेन के साथ साथ ग्रो करना है, बेहतर बनना है और बड़ा बनना है। It makes us far more stronger and determined. ये हमें और भी ज़्यादा, पहले से कहीं ज़्यादा ताकतवर और निर्णायक बनाता है। डिटरमाइंड का मतलब है कि हम जो भी सोचे, जो बोले कि हमें ये करना है, तो हम उसके लिए पूरी मेहनत करने के लिए तैयार हों, हम अपनी बातों से पीछे ना हटें। तो ऐसा कब होता है?
हम कब स्ट्रॉन्गर एंड डिटरमाइंड बनते हैं? जब हमारी लाइफ में ढेर सारी स्ट्रगल होते हैं, जब हमें बहुत सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। और लास्ट में लिखा है, if there is no struggle there is no progress. जहाँ स्ट्रगल नहीं होता है, जहाँ संघर्ष नहीं होता है, जब हमें सभी चीज़ें आसानी से मिल जाती हैं, तब हमारी लाइफ में कोई भी प्रोग्रेस नहीं होता है। यानी हम जैसे हैं हम वैसे ही रह जाते हैं। अगर हमें आगे बढ़ना है तो हमें स्ट्रगल करना ज़रूरी है, बिल्कुल उस बटरफ्लाई की तरह। अगर बटरफ्लाई, आर्यन ने बटरफ्लाई की मदद की, जिसके कारण वह बटरफ्लाई उड़ नहीं पाई, और अगर वो उड़ेगी नहीं तो मर जाएगी। ऐसा ही हमारे साथ भी होता है। अगर हमें और आगे बढ़ना है तो हमें भी अपने लाइफ में खुद ही स्ट्रगल करना होगा। अगर हमारी लाइफ बहुत ही इजी होगी तो हम भी बटरफ्लाई की तरह ब्यूटीफुल नहीं बन पाएंगे, स्ट्रॉन्ग नहीं बन पाएंगे और ना ही अपने लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे। सो, इस चैप्टर का जो नाम है no pain no gain is the correct one. Thank you.